नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Rockinginformation पर। मैं आपके साथ विजय जायसवाल। यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे अलंकार की। कोई भी कंपटीशन का एग्जाम हो दोस्तों, अलंकार अलंकार से आपका एक से दो नंबर का जरूर पूछा ही जाता है, ठीक है। कोई भी कंपटीशन का एग्जाम हो, एक से दो नंबर का जरूर पूछा जाता है, ठीक है। तो अलंकार की ये ट्रिक बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी। सर्वप्रथम बात यह होती है दोस्तों कि अलंकार पूछा जाता है, उससे एक क्वेश्चन आ जाता है कि कोई भी आपका दे दिया जाएगा, जैसे कोई अर्थालंकार है, रूपक अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार, ये आपको पूछने का आ जाता है, ठीक है। या एग्जाम्पल दे दिया जाता है, उदाहरण दे दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे दो प्रकार के अलंकार होते हैं। पहला होता है आपका अर्थालंकार होता है, ठीक है। दूसरा होता है दोस्तों आपका शब्द अलंकार होता है, ठीक है। और अर्थालंकार किसे कहते हैं? जब एक वस्तु या प्राणी की तुलना दूसरी प्रसिद्ध वस्तु के साथ की जाती है तो वह आपकी अर्थालंकार कहलाती है। क्या है? एक वस्तु प्राणी की तुलना दूसरी प्रसिद्ध वस्तु के साथ की जाती है तो वह आपकी अर्थालंकार कहलाती है, ठीक है। अब अर्थालंकार के कितने प्रकार हैं? तो अर्थालंकार के आपके मुख्यतः का है पांच प्रकार के होते हैं। अर्थालंकार का पहला प्रकार होता है उपमा अलंकार, ठीक है। उपमा अलंकार, उपमा अलंकार किसे कहते हैं? जब पंक्ति में योजक चिन्ह क्या आए, योजक चिन्ह आ जाए, इसे यह आपका योजक चिन्ह है, ठीक है, आए और उसके पीछे क्या लिखा हो, से सा सी आए, क्या आए, योजक चिन्ह लगा हो और उसके पीछे से सा सी आए तो वह आपका उपमा अलंकार है। यानी कि ये ट्रिक याद रखना है कि अर्थ अलंकार का एक है उपमा अलंकार, किसका अलंकार है, अर्थालंकार का है, ठीक है। अर्थालंकार कैसे पहचानेंगे? जिसमें आपका एक योजक चिन्ह है, क्या है, योजक चिन्ह है, डैश जिसे बोलते हैं, योजक चिन्ह है, फिर उसके पीछे से सा सी आए, ठीक है। आइए देखो यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं, उदाहरण के द्वारा हम आपको समझा दे रहे हैं क्या कैसे है। देखिए यहाँ पे उदाहरण आप लोग देखेंगे, उदाहरण यहाँ पे दिया गया आपका कि नील गगन सा शांत हृदय था रो रहा। यहाँ यहाँ पर आप लोग देखेंगे क्या लिखा है, नील गगन सा, ये आपका देखिए योजक चिन्ह लगा हुआ है और सा लिखा है। मैंने क्या बताया था ट्रिक में, से सा सी आए और साथ में क्या योजक चिन्ह हो। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे योजक चिन्ह भी लगा है, सा लगा है, तो कौन सा हो जाएगा भैया आपका, ये उपमा अलंकार उदाहरण होगा। जैसे दूसरा यहाँ पे उदाहरण देखेंगे, चांद सा सुंदर मुख, क्या है, चांद सा सुंदर मुख। यहाँ पे देखिए योजक चिन्ह लगा हुआ है आपका और सा लगा हुआ है, ठीक है। ये ट्रिक आपको याद रखना है, सा सी से और योजक चिन्ह साथ में आए तो आपका उपमा अलंकार होगा, ठीक है। चलिए अब दूसरा देख लेते हैं। दूसरा आपका है रूपक अलंकार, ठीक है। अगर एग्जाम में आ गया रूपक अलंकार कैसे पहचानेंगे, तो रूपक अलंकार के लिए सबसे अच्छा ट्रिक है कि जब पंक्ति में दो शब्दों के बीच योजक चिन्ह आए, ठीक है। पहले यहाँ पे योजक चिन्ह के बाद सासी आए, ठीक है, तो आपका उपमा अलंकार था। लेकिन रूपक अलंकार में क्या होगा, जब पंक्ति में दो शब्दों के बीच योजक चिन्ह आ जाएगा, माने कि दो शब्द लिखे हो और उसमें बीच में योजक चिन्ह लगा हो, ठीक है, सा सी से जैसे ना आए, इसमें क्या है, सा सी नहीं आना चाहिए, ठीक है, सा सी जैसे ऐसे शब्द नहीं आना चाहिए, ठीक है, ये केवल आपका उपमा अलंकार में ही होता है, ये ट्रिक याद रखना है, ठीक है। रूपक अलंकार में क्या होगा, दो शब्दों के बीच अगर योजक चिन्ह आता है तो आपको क्या कहलाता है, रूपक अलंकार कहलाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर उदाहरण देखेंगे, जैसे पहला उदाहरण देखिए, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, देखिए राम रतन दिया है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए या ये योजक चिन्ह होगा यहाँ पर, ठीक है, राम रतन, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे आपका योजक राम रतन धन पायो। दूसरा यहाँ पे आपका उदाहरण दिया गया जहाँ पर चरण रूपी कमल। अब देखिए आपके दो शब्द यहाँ पे मैंने क्या पढ़ा, ठीक, दो शब्दों के बीच योजक चिन्ह आए तो आपका रूपक अलंकार है। जैसे यहाँ पे देखिए एक चरण शब्द हो गया, एक रूपी शब्द हो गया, और इनके बीच में क्या एक यह है आपका योजक चिन्ह आ गया, तो क्या हो गया, चरण रूपी कमल, ठीक है, यानी कि क्या हो गया, रूपक अलंकार हो जाएगा, ठीक है। उपमा अलंकार में योजक चिन्ह के साथ सासी आना चाहिए, रूपक अलंकार में क्या आना चाहिए, दो शब्दों के बीच आपका योजक चिन्ह आना चाहिए। तीसरा आता है दोस्तों उत्प्रेक्षा अलंकार, इसका भी देख लेते हैं आपका उत्प्रेक्षा अलंकार का क्या होगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे उत्प्रेक्षा अलंकार का कि जब पंक्तियों में मानो, मनु, मनहु, जानो, जनु, जनहु आए, अगर मान लीजिए कोई भी पंक्ति में मानो क्या जाए, मानो, मनु, मनहु, ठीक है, जानो, जनु, जनहु अगर आ गया तो क्या होगा, आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है, ठीक है। जैसे उदाहरण यहाँ पर देखेंगे, सिर कट गया उसका मानो, ठीक है, क्या हो गया, सिर कट गया उसका मानो, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे क्या है, मानो शब्द आ गया तो क्या आ गया आपका, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा, ठीक है। दूसरा यहाँ पे देखेंगे मुख मानो चंद्रमा, क्या लिखा है, मुख मानो चंद्रमा, यानी चंद्रमा के समान मुख की तुलना की गई है, यह उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। तो मानो आ गया ना, इतना आपको याद रखना दोस्तों, बहुत ही सिंपल सी बता रहा हूं। मानो मनु मनहु याद रखना है, जानो जनु जनहु याद रखना है। अगर ये शब्द किसी में आपका आ गया, ठीक है ना, जब पंक्ति में ये शब्द आ गए तो मान लीजिए आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा, ठीक है। तो ये ट्रिक याद कर लीजिएगा, चाहे तो नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है दोस्तों आपका अतिशयोक्ति अलंकार, ठीक है। अतिशयोक्ति अलंकार हम कैसे पहचानेंगे, जहां किसी व्यक्ति या वस्तु को बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाता है, यानी किसी व्यक्ति को क्या किया जाए, बढ़ा चढ़ा के वर्णन किया जाए, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप लोग एग्जाम्पल देखेंगे, एग्जाम्पल क्या दिया कि हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सारी जल गई, गए निशाचर भाग। यानी कि हनुमान जी के पूंछ में आग नहीं लग पाई है, ठीक है, लगन न पाई है, यानी आग लही, आग आपकी नहीं लगी है, और क्या है, लंका सारी जल भी गई और निशाचर भी भाग गए। तो क्या बढ़ा चढ़ा के बातें की गई है भैया, जब पूंछ में आग ही नहीं लगी तो लंका जलेगी कैसे, ठीक है। तो अतिशयोक्ति मतलब क्या होता है, जहां पर बढ़ा चढ़ा के खूब सारा वर्णन किया जाए, बढ़ा चढ़ा के खूब सारी बातें किया जाए, तो वो आपका अतिशयोक्ति अलंकार। अति मतलब क्या होता है, अति सर्वत्र वर्जित कहते हैं ना, अति नहीं करना चाहिए, तो वही यहाँ पे किया गया अतिशयोक्ति अलंकार। तो यहाँ नाम से ही आपका प्रसिद्ध होता है, ठीक है। फिर अगला आपका है कौन सा अलंकार है आपका, भ्रांतिमान अलंकार हो गया, ठीक है ना। ये आपका कौन सा है, भ्रांतिमान अलंकार, ठीक है। तो भ्रांतिमान अलंकार होगा, कैसे पहचानेंगे भैया, तो इसको दोस्तों क्या करना आप लोगों को, जब क्या होगा, भ्रम की स्थिति पैदा हो, जब क्या हो, भ्रम की स्थिति पैदा हो, तो वहां आपका भ्रांतिमान होगा, नाम से ही आपको पता चलता होगा। जैसे यहाँ पे देखेंगे, उदाहरण देखते हैं, पांव महावर then को नाइन बैठी आए, क्या लिखा है यहाँ पे, पांव महावर then को नाइन बैठी आए, यानी पांव में महावर देने के लिए नाइन, यानी कि समझते हैं सभी लोग नाइन, ठीक है ना, बैठी आए, ठीक है। तो ये आपको क्या है, भ्रांतिमान अलंकार, जहां भ्रम की स्थिति पैदा हो रही कि माँ महा, क्या है, पांव महावर then को नाइन बैठी आए, ठीक है। जब पांव में महावर देना है तो नाइन क्यों बैठेगी भैया, ठीक है ना। तो ये आपका, जैसे आपका दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पे देखेंगे, दूसरा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पुनि पुनि जानी महावरी एड़ी भीजत जाए। क्या लिखा है, पुनि पुनि जान महावरी एड़ी भीजत जाए। ये भी क्या है, जहां भ्रम की स्थिति पैदा हो रही है, ठीक है, तो वह आपका कहाँ हो जाता है, भ्रांतिमान अलंकार कहलाता है, ठीक है। चलिए आइए और कुछ उदाहरण देख लेते हैं। ये ट्रिक वाकई में अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और जरूर शेयर कर दीजिएगा, और आपका प्रेम और स्नेह मिला तो हम अगली ट्रिक लेकर आएंगे, आपके समास की ट्रिक ट्रिक लेके आएंगे, ठीक है। संधि का भी आपको यहाँ पे ऊपर बेल आइकन में संधि की ट्रिक मिल जाएगी, बेसिक से पूरा हमने आपको बता चुके हैं, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं दोस्तों आपके शब्द अलंकार की, ठीक है। अभी हमने बात किया अर्थालंकार के, जिसके आपने देखा कि उपमा अलंकार, ठीक है, जिसमें आपका योजक चिन्ह और साहसी आए। फिर आपका रूपक अलंकार, जिसमें आपका क्या हो, बीच में योजक चिन्ह है, दो शब्दों के क्या है, दो, जब पंक्ति में कोई बीच में योजक चिन्ह है तो आपका रूपक अलंकार होता है। फिर उत्प्रेक्षा अलंकार, जब पंक्ति में मानो मनु मनहु जानो जनु जनहु आए तो आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, ठीक है। अतिशयोक्ति में जहां किसी व्यक्ति या वस्तु को बढ़ा चढ़ा के वर्णन किया जाता है आपका अतिशयोक्ति अलंकार कहलाता है। फिर आपका पांचवा है भ्रांतिमान अलंकार, जब भ्रम की स्थिति पैदा होती है उसे भ्रांतिमान। इसके बाद आपका आता है शब्दालंकार। शब्दालंकार में आपका पहला है अनुप्रास अलंकार आता है, ठीक है। आपको देखिए उदाहरण दे दिया जाता है, पहचानने में दिया जाएगा कि आप अनुप्रास अलंकार होगा, यमक होगा, श्लेष होगा, आपको पहचानने में दिया जाता है, ऑप्शन में दे दिया जाएगा, ठीक है। तो कैसे हम पहचानेंगे, आइए ट्रिक के माध्यम से देख लेते हैं।
जिस रचना में वर्ण या वर्ण समूह बार बार आते हैं, क्या है? जिस रचना में आपके वर्ण या वर्ण समूह, क्या दिया है, वर्ण भी आए और वर्ण समूह अगर आपके बार बार आते हैं तो वह क्या कहलाता है? आपका अनुप्रास अलंकार कहलाता है। कैसे आएंगे देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में देख लेते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल यहाँ पे आपका दिया है, बहुत ही सिंपल से देखिए सभी एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखा था, ठीक है ना। तो लिखा है तरिन तरनी तनुजा तमाल तरुवर बहु छाए। क्या लिखा हुआ है? तरनी तनुजा तमाल तरुवर बहु छाए, ठीक है। जहां पर वर्ण या वर्ण समूह का बार बार, यहाँ पे आप लोग देखेंगे ता वर्ण का बहुत क्या है, ता आपका क्या है वर्ण, देखिए एक ता ये है, ये ता हो गया, ये ता, ये ता, यानी जहां पे ता वर्ण की बार बार क्या है पुनरावृत्ति हो रही है, बार बार यूज हो रहा है, बार बार प्रयोग हो रहा है, तो आपका क्या होगा, अनुप्रास अलंकार होगा। जैसे यहाँ पे दूसरा देखेंगे, चंदू के चाचा ने चंदू के चाची को चांदी के चम्मच में चटनी चटाए, ठीक है ना। बहुत ही आपका लॉजिकल ये है उदाहरण, बहुत ही बचपन से पढ़ते आ रहे हैं आप लोग, ठीक है। यहाँ पे देखिए चावर्ण की बहुत बार पुनरावृत्ति हुई है, ठीक है ना, बार बार चावर्ण की आपकी पुनरावृत्ति हो रही है, ठीक है ना। चा वर्ण या वर्ण समूह की बार बार अगर पुनरावृत्ति होती है तो वह आपका क्या है, अनुप्रास अलंकार कहलाता है, ठीक है। अब बात करेंगे आपके दूसरा जो होता है Yamak alankar, ठीक है। Yamak alankar हम कैसे पहचानेंगे? यम, Yamak alankar पहचानने के लिए बहुत ही आसान सिंपल सा तरीका है। कैसे, यहाँ पर देखिए आप लोग, ठीक है। Yamak alankar के लिए यानी कि जिस रचना में एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आए और हर बार उसका अर्थ अलग होना चाहिए। देखिए शब्द और आपके क्या दिया है, दो या दो से अधिक शब्द क्या अधिक बार आए, लेकिन क्या उनका अर्थ अलग अलग होना चाहिए, तो वह आपका क्या है, Yamak alankar होता है, ठीक है। कैसे यहाँ पे उदाहरण से देखेंगे, कैसे आप लोग समझ जाएंगे बहुत आसान तरीके से। उदाहरण आप लोग देखिएगा, उदाहरण क्या दिया हुआ है, जेते तुम तारे तेते नभ में ना तारे। क्या लिखा, जेते तुम तारे तेते नभ में ना तारे, ठीक है। तो I hope आप लोगों ने समझ लिया होगा, ठीक है। जेते तुम तारे तेते नभ में ना तारे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया गया है, दो या दो से अधिक शब्दों का प्रयोग हुआ है, लेकिन अर्थ यहाँ पे अलग अलग है आपका, ठीक है। जेते तुम तारे तेते नभ में ना तारे, ठीक है। ये तारे जो शब्द के हुई है यहाँ पे अलग अलग अर्थ हो गया आपका, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे दूसरा यहाँ पे आपको दिया है कि सजना है मुझे, सजना है तुझे, सजना के लिए, ठीक है। सजना है तुझे, ये सजना क्या हो गया, सजना सवरना हो गया, ठीक है ना। ये आपका ब्यूटी क्या कहते हैं, ब्यूटीफुल या किट कह सकते हैं, ठीक है, ब्यूटी किट कह सकते हैं, ठीक है ना। आज की डेट में जो भाषा में है ब्यूटी किट्स कर आप कह सकते हैं, ठीक है। सजना है, ठीक है, ये सजना सवरना हो गया।
तुझे सजना के लिए, ठीक है ना। सजना एक क्या हो गया, पति हो गया, यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है, पति प्रेमी कुछ भी बोल सकते हैं, तो ये सजना हो गया। तो यहाँ पर क्या हो गया आपका, देखे होंगे कि शब्द क्या है आपके एक ही है, ठीक है, लेकिन अर्थ यहाँ पे अलग अलग निकल रहा है। सजना एक सवर्णा हो गया, ये सजना पति या प्रेमी हो गया, ठीक है। तो सजना है तुझे सजना के लिए, सजना है मुझे भी हो सकता है सजना के लिए, ठीक है। तो ये आपका कहाँ यमक अलंकार होगा, ठीक है। शब्द सेम रहे, अर्थ आपके अलग रहे। जैसे आपका बचपन में सुना होगा कनक कनक के सौ सौ गुनी मादकता अधिकाय या बौराए हित, ऐसे आपने सुना होगा उदाहरण, तो वो भी आपका यमक अलंकार का ही उदाहरण है, ठीक है। अब फिर बचता आपका तीसरा जो उदाहरण है आपका क्या है, Shlesh alankar है, ठीक है ना। तीसरा आपका अलंकार होता है Shlesh alankar. Shlesh alankar हम कैसे पहचानेंगे, जहां एक ही शब्द के अनेक अर्थ हों। कैसे, जहां आपके एक ही शब्द के अनेक अर्थ हो, यानी शब्द एक हो लेकिन अर्थ आपका अलग अलग होने चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखेंगे, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानस चून, ठीक है। तो यहाँ पर आपका देखिए पहला जो पानी का अर्थ है, देखिए पानी पानी यहाँ के शब्द के बार बार पुनरावृत्ति हुई है, ठीक है। तो रहीमन पानी राखिए, यह पानी की तुलना मनुष्य के संदर्भ में है। रहीमन क्या है आपका, मनुष्य है, तो मनुष्य के संदर्भ में किया गया है, मतलब विनम्रता पूर्वक, ठीक है। यह पानी रहीमन पानी राखिए मतलब विनम्र राखिए, ठीक है। फिर दूसरा पानी है बिन पानी सब सून, ये पानी आपको क्या है, तेज या चमक से कहा गया कि बिन पानी सब सून, अगर आपके पास तेज और चमक नहीं तो सब सून हो गया, ठीक है, कुछ भी नहीं है। फिर जो यहाँ पे तीन पानी लिखा गया कि पानी गए ना उबरे, ठीक है ना, पानी गए ना उबरे यहाँ पे लिखा गया है, तो ये पानी का अर्थ यहाँ पे निकलता है आपका जल से, ठीक है, जल से निकलता है, ठीक है। और मोती मानस चून, ठीक है ना, मोती मानस चून, चून मतलब क्या होता है, आटे से होकर, ठीक है ना, आटे आटे से जोड़कर यहाँ पे चून सब लिया गया है, दर्शाया गया है, ठीक है ना, चून। तो I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। फिर दूसरा आपका उदाहरण दिया है कि सीधी चलते राह जो रहते सदा निशंक, सीधी चलते राह जो रहते सदा निशंक, जो करते विप्लव उन्हें हरि का है आतंक। तो यहाँ पर भी आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो निशंक का है ना, तो वो भी आपका यहाँ पे अलग अलग अर्थ निकल के आ रहा है, ठीक है ना। कैसे है देखिए, यहाँ पे लिखा हरि, हरि आपने क्या लिखा है, जो ये हरि है ना, यहाँ पर देखिए शब्द एक लिखा हुआ है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे अर्थ आपका अलग निकल रहा है। कैसे, मैं आपको समझा रहा हूँ। सीधी चलते राह जो रहते सदा निशंक, जो करते विप्लव उन्हें हरि का है आतंक। तो यहाँ पे जो हरि शब्द है तो एक बंदर का है, ठीक है ना, हरि एक आपका क्या है, बंदर की तुलना की गई है, ठीक है। और दूसरा जो है आपका हरि की तुलना किससे की गई है, आपके भगवान से की गई है, ठीक है।
I hope आप लोगों को ये ट्रिक बहुत ही अच्छी लगी होगी, ठीक है। एक भगवान से की गई, एक बंदर से की गई, ये हरि का, ठीक है। तो ये आपके शब्दालंकार के तीन होते हैं। अनुप्रास अलंकार होता है, जहां वर्ण या वर्ण समूह आपके बार बार आते हैं वहां अनुप्रास अलंकार होता है, ठीक है। ये और Yamak alankar में क्या होता है, जिस रचना में एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आए, ठीक है, उनका अर्थ अलग हो तो आपका Yamak alankar होता है। Shlesh alankar में जहां एक एक ही शब्द के अनेक अर्थ हो वह आपका Shlesh alankar होता है, ठीक है। तो I hope ये video बहुत अच्छा लगा हो तो video को लाइक और जरूर शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको बहुत प्रेम और स्नेह मिलता है तो हम आगे भी आपके, ठीक है ना, आपके और भी रिलेटेड आएंगे। अलंकार हो गया, ठीक है, इसके बाद समास की ट्रिक लगाएंगे, संधि की ट्रिक लगाएंगे, ठीक है। तो संधि का आपने video देख लिया होगा, यहाँ पे बेल आइकन में देखेंगे, ठीक है, यहाँ पे मैंने संधि का video ऑलरेडी बना रखा है पूरा कंसेप्ट क्लियर करके, ठीक है। तो चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।